सड़क दुर्घटना में एक युवक की दर्दनाक मौत के बाद बीते 8 नवंबर को आक्रोशित ग्रामीणों द्वारा मौके पर पहुँची पुलिस की टीम पर जानलेवा हमला। एएसआई के साथ मारपीट और पथराव कर वाहनों को क्षतिग्रस्त करने की घटना के बाद गाँव में अभी तक पूरी तरह से वीरानी छाई हुई है। वहीं घटना के करीब 12 दिन बाद चतरा विधायक सह सूबे के श्रम नियोजन, प्रशिक्षण और कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता प्रभावित गाँव डहुरी पहुँचे, जहाँ उन्होंने आसपास के गाँव के ग्रामीणों के अलावा जंगल में शरण स्थली बना चुके भयभीत ग्रामीणों से घरों में रहने की अपील की।
जो घटी है, खासकर मोटरसाइकिल से इनका पति का मृत्यु हो गई, बहुत दुखद है। और बीच में जो बच बचाव में जो और पुलिस के साथ जो घटनाएँ घटी भी दुखद है, क्योंकि कानून किसी को हाथ में लेने का अधिकार नहीं है। कोई एक गलत करता है, दो आदमी गलत करता है, सबको काम है सहयोग करना, मदद करना। और सभी विषय पर हम लोग बात करेंगे, लेकिन जिन जितने लोग भयभीत हैं, जो बाल बच्चा छोड़ करके, घर छोड़ कर जो जंगल पहाड़ में सोत रहे हैं, जो होना था हो गया, डरने की ज़रूरत नहीं, सब लोग घर में सोएँ। और बाकी अभी अनुसंधान जारी है, जो दोषी होंगे उस पर कार्रवाई होगा, जो निर्दोष हैं उनको डरने की ज़रूरत नहीं, सब लोग घर में रहें और सभी को न्याय मिलेगा। और अभी जो मृतक परिजन हैं उनका राज्य सरकार द्वारा जो भी सहयोग हो सकता है अभी हम लोग सहयोग करेंगे, लेकिन हम अपने स्तर से इनके खाते में पचास हज़ार रुपया सहयोग के रूप में देंगे, ताकि आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब है और छोटा छोटा बच्चा है। और हम लोग गरीब दलित शोषित पीड़ित की बात करते हैं, गरीब हमारे पीछे हैं, सभी लोग को आशा और उम्मीद रहता है, इसलिए जो भी घटनाएँ घटती है हर जगह पहुँचते हैं और अपने स्तर से हम भरपूर सहयोग करने की मदद।
वहीं ग्रामीणों ने कहा कि उनके आने से थोड़ा डर का माहौल कम हो गया है।
लोग आज लग रहा है कि हम लोग को गांव में कोई आदमी आया हुआ है और हम लोग को जान में जान आया है और ये बहुत दुखद घटना हुआ है। ऐसा घटना भविष्य में हम लोग नहीं उम्मीद करेंगे कि हो। दोषी है तो वो तो दोषी है, उस पर हमको कोई नहीं सोचना है, लेकिन जो निर्दोष है उसको किसी भी हालत में उनको निर्दोष साबित करेंगे और बरी करवाएंगे, यह आश्वासन मंत्री जी दिए हैं। तो अभी जो सूचना मिला, कुछ लोगों जो इतना भीड़ नहीं है तो इतना बड़ी भारी बस्ती है कि भीड़ तो यहाँ संभल नहीं सकता। पहले जो है पता चला कि मंत्री जी घर में आ रहे हैं, गांव में आ रहे हैं, तो हम लोग इतना लोग पहुँचे हैं। बच्चों को जो है पठन पाठन का प्रभावित हो गया। स्कूल खुला था लेकिन बच्चे डर के से नहीं जा रहे थे।
जो मतलब कि होना था दुर्घटना जो हो गया वो तो बात की बात है, लेकिन यहाँ के जैसे महिला लोग जो निर्दोष है वो लोग भी यहाँ से घर छोड़ के दूर जा रही है, भाग रही है डर से, उन लोग के लिए कुछ होना चाहिए ना। तो दुकान मतलब कि जब से घटना हुआ उसके बाद से दुकान बंद ही था, लगभग दो दिन से दुकान खुल रहा है थोड़ा बहुत।
लेकिन डर से सब कोई भागे हुए थे।
वहीं स्कूल के पारा शिक्षक ने कहा कि इस घटना के बाद से बहुत बच्चों ने स्कूल आना बंद कर दिया था।
मेरे यहाँ आठ तारीख का जो घटना हुआ, इसको देखते हुए हमारे गांव के सारे लोग सब बाहर भागे हुए हैं। अपना जो रिश्तेदारी यहाँ कहीं भाग गए हैं, कहीं जंगल तरफ है, वैसा नुकाया हुआ है। बच्चे लोग का कहीं रिश्तेदारी यहाँ धरा है, चलता है, हर घर ताला लटका हुआ है। यहाँ कुल नामांकन तीस है, लेकिन मेरा यहाँ बच्चा मात्र तीन आए हुए। उसको डर हो गया कि पुलिस आ रहा है, रात में आ रहा है, दिन में आ रहा है, पकड़ के ले जाएगा मेरा बच्चा तक। लोग यहाँ का हड़का दे रहा है, पुलिस भी आ भी रहा है। रात में भी आज पुलिस आया हुआ था लगभग लगभग डेढ़ बजे रात को, और घर में सबका दरवाज़ा ठोकले चल रहा। तो इसका यहाँ गार्जियन सबका हार्ट अटैक हो गया है कि पकड़ लेगा, इसका चलते भागा हुआ।
बता दें कि घटना के बाद लगातार आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर पुलिस इलाके में छापेमारी अभियान चला रही है। इसी भय से ग्रामीण अपने घरों में ताला जड़कर गांव छोड़कर फरार हो गए हैं। Punjab Kesari TV के लिए चतरा से अशोक तुलसियान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।